UPSSSC JE 2018 result को लेकर के ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी वीडियो है, तो आप लोग इसको बड़ा ध्यान से सुनिएगा। देखिए, आज छः तारीख को ये वीडियो अपलोड हो रहा है और आज के ही दिन छः मार्च को आपका डीवी जो है कंप्लीट हो गया है, जो भी आपकी अनुपूरक सूची आई थी उसकी। अब इसके बाद में आपका सिर्फ एक ही काम बचता है, डेटा फीडिंग। बहुत सारे मित्र बता रहे थे जब भी मैं एक तारीख को वीडियो डाला था कि डेटा फीडिंग जो है पैरेलल में कंप्लीट हो रही है। तो आप मान के चलिए कि आज आपकी डेटा फीडिंग या तो कंप्लीट हो चुकी है या कल सात मार्च को हो जाएगी। अब आप लोग कल से प्रयास शुरू करेंगे। आप लोग अभी तक पता नहीं क्यों स्लीप मोड में चल रहे थे, यानी सात मार्च का इंतज़ार कर रहे थे। ये इसका कोई भी मुझको वैज्ञानिक कारण आज तक समझ में नहीं आया है किस मुहूर्त का आप लोग वेट कर रहे थे। जब आप लोग एक तारीख को योजना बनाए थे, एक तारीख को मैंने आकर आपको बता भी दिया था कि आयोग का मूड क्या है, वो इस टाइम Final Result आचार संहिता से निकालने से पहले में असमर्थता बता रहा है। तो आप लोग फिर सारे लोग मुझको कमेंट करने लगे कि भैया आप तो डिमोटिवेट कर दिए लड़कों को, आप समझ में नहीं आ रहा, आप ऐसे कैसे मना कर सकते हो, ऐसी बात हो गई वैसी बात हो गई। अरे भैया आप यही सात तारीख को पता करवा पाते तो क्या होता। फिलहाल आप किसी ने फिर वेरिफिकेशन नहीं किया कि भैया मैंने सही बोला कि गलत बोला। आप लोग पड़े रह गए क्योंकि आप लोग कसम खा के बैठे हो कि हमको बिस्तर नहीं छोड़ना है, हमको घर से बाहर नहीं निकलना है, अगला आदमी अकेले धरना दे दे के मर जाए, वो अकेले दौड़े धूपे और बाद में बिल चाहे उस पर फाड़ देना चाहे मुझ पर फाड़ देना कि भैया सारा लास्ट में मोटिव डाउन करने का काम, तो वो जो लड़का गया था एक तारीख को वही सबका मूड ख़राब कर दिया। वरना तो ए, हम लोग तो सात तारीख को ऐसा जलजला लाते, पूरा लखनऊ एकदम पाताल में चला जाता। भैया कल आप लोगों की क्या ऊर्जा होगी ये डिसाइड करेगा। अब आप लोग ध्यान से सुनिएगा, कल आप लोग निकलेंगे सात मार्च को। सात मार्च के दिन में आप ये समझिएगा कि सात मार्च क्या आपका रिजल्ट आ जाएगा, पता चल जाएगा? नहीं। सात के बाद में अगर आपको थोड़ा बहुत आश्वासन मिलता है, हो सकता है आठ तारीख को शिवरात्रि के लिए छुट्टी बंद, नौ तारीख को सेकंड सैटरडे बंद, दस तारीख को संडे, तीन दिन आयोग बंद रह रहा है। अब अगर तीन दिन आयोग बंद रह रहा है या तीन दिन में दो भी छुट्टियां हो रही हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपके चांसेस डिक्रीज हो रहे हैं। लेकिन अगर सात तारीख के बाद में आपको एक भी दिन एक्स्ट्रा और मिल रहा है कि नहीं काम मिल रहा है, तो आप क्या बताएंगे कि भैया आपका अगर डेटा फीडिंग हो रहा था, मैंने बोला ना डेटा फीडिंग, डेटा फीडिंग यानी जो भी आपने डीवी कराई है उसकी फीडिंग हो जाए। इसके ये क्यों ज़रूरी है? ये इसलिए ज़रूरी है कि जब तक ये नहीं होगा तब तक आपको ये नहीं पता चलेगा कि लड़के पूरे हो चुके हैं, अब रिजल्ट इन्हीं में से बनाना है जो भी अनुपूरक सूची मिलाकर है। तो अगर डेटा फीडिंग का काम आपने करवा लिया या आपको बताया जाएगा तो आप रिक्वेस्ट करेंगे या जो भी आपके पास तरीका हो, क्योंकि आपका तो भैया एकदम उग्रवादी तरीका है, मेरे तरीके पे आप मत जाइए, बट आपको प्रयास करना है, क्योंकि बाद में आप बिल मेरे ऊपर फाड़ें या किसी एक इंसान के ऊपर फाड़ें जो आपको योजनाएं बना के देता है, तो ये सही नहीं रहेगा, सहयोग सबका लगेगा। तो डेटा फीडिंग हो गई तो आप अगर मान लीजिए कल जा रहे हैं, सात मार्च को आपको डेटा फीडिंग की बात पता चल गई, आठ को आपका खुल गया, तो आप एक रिक्वेस्ट करते सकते हैं डेटा फीडिंग सर हो चुकी है तो आप रिजल्ट पे प्रोसेस स्टार्ट करा दीजिए। अब रिजल्ट पे प्रोसेस जैसे ही स्टार्ट होगा फिर आपको एक्चुअल डेट पता चल के निकल के आएगी कि भैया कितने दिन लग सकते हैं रिजल्ट बनाने में, क्योंकि जब रिजल्ट पे काम शुरू होगा वो डेटा फीडिंग के बाद में ही होगा। डेटा फीडिंग आप मान के चलिए कि हो रही है, बहुत लोगों ने बोला कि तुमको कुछ पता वता है नहीं, फर्जी में कहानी बता दी हो। मैंने कहा ठीक है भाई, लेकिन अगर डेटा फीडिंग हो रही है मेरे भैया तभी कंप्लीट हो जाए। तो डेटा फीडिंग में मान के चल रहा हूँ सात मार्च को कंप्लीट हो गई है, आठ नौ दस अगर छुट्टी नहीं हो रही है तो ये मान के चलो कि आयोग कुछ ना कुछ बड़ा करने के मूड में है। फिर आपके पास गोल्डन चांस है रिजल्ट पे काम शुरू कराने का, और काम शुरू होते एक दिन में ख़त्म हो जाएगा कि एक महीना लेगा, ये जब काम शुरू होगा तभी पता चलेगा। वाह भाई भोंक लो, आज तुम भी भोंक लो, मतलब कोई <laughs> सॉरी भाई अब गड़बड़ हो रहेगा वीडियो, कुछ नहीं कर सकते, तो आपको समझ में आ गया होगा। देखो जो भी प्रयास कर रहा है वो अपने स्तर से जो भी सोच पा रहा है बता रहा है कि भैया रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा। अब दस मार्च में क्यों बोल रहा हूँ, दस मार्च के बाद में फिर अगर मान लो ये दिवसों में नहीं ख़त्म हो रहा है, बाद में फिर आपकी जो डेट आएगी वो आएगी ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, और इन सब डेटों के क्या हैं ये समझ लो कि एकदम रेड जोन की डेटें हैं, कभी भी आचार संहिता लग सकती है। आचार संहिता लगने के बाद में आयोग कोई भी नई नोटिस नहीं निकाल पाएगा। इसी वजह से धकाधक वैकेंसी निकल रही है। वैकेंसी के लिए भी बता दूं, मैंने बोला था कि आप लोग मिलते रहिए, प्रयास जो भी प्रयास करना है, मिलने वाला चलो मैं हटा दे रहा हूँ अभी, तो जो भी प्रयास करना है आप मिलेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे, रिक्वेस्ट से ही काम बन सकता है। अब लोगों को लगता है कि रिक्वेस्ट से काम नहीं बनेगा, हम कुछ बहुत बड़ा कर देंगे। बहुत बड़ा करने के लिए आपके पास समय होना चाहिए, लोग होने चाहिए, क्या आपके पास है, ये चीज़ सोचिएगा। तो जो आप प्रयास कर रहे हैं डेट को ध्यान में रखिए करिएगा। सात तारीख का मुहूर्त आ चुका है, क्या करेंगे आप लोग देखिएगा। बट अगर आपको लगता है कि समय कम है, डीमोटिवेट होइए मत होइएगा, कैसे भी करके रिजल्ट पे काम एक बार शुरू करवा दीजिए। एक बार रिजल्ट पे काम होना शुरू हो गया, वो डेटा फीडिंग के बाद में होगा, रिजल्ट पे काम होना शुरू हो गया, हमको एग्जैक्ट पता चल जाएगा कब होगा। रिजल्ट का क्रम किसी को नहीं पता होगा, मैं आपको बता दे रहा हूँ, पहले जेई का ही रिजल्ट आएगा, ये मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ। जब भी रिजल्ट आएगा जेई का पहले आएगा, उसके बाद मंडी आएगा, फिर एएसओ आएगा, जो ये फाइनल तीन रिजल्ट हैं, तो ये इस क्रम में आएंगे, ठीक है। अब जेई पे काम जितना जल्दी शुरू हो जाएगा हमको पता चल जाएगा कि रिजल्ट पे काम शुरू हो रहा है, इतने दिन के भीतर रिजल्ट बन जाएगा। बीच बीच में कुछ नहीं करना है, आचार संहिता में कुछ भी भैया ये भगवत सिंह वाला तुम्हारे विचार धरे के धरे रह जाएंगे। तब वही एक आइडिया जो मैंने बहुत दिन पहले बताया था, आज के एक हफ्ता पहले, रिक्वेस्ट करने का वही बचेगा। तो रिक्वेस्ट कर करके जेई में क्या प्रोसेस चल रही है, क्या प्रोग्रेस चल रही है, कितना काम बचा है, कितना बचा है, कितना पूरा हो गया है, ये सारी चीज़ें आपको पता चलती रहेंगी। तो कल से प्रयास अगर शुरू कर रहे हो ना, तो डेट शीट थोड़ा ध्यान करके करिएगा, बस इसीलिए वीडियो था। बहुत ज़्यादा ज़रूरी बात है, समझ जाओ तो ठीक है, लेकिन ना भी समझो तो भी ठीक है, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, सब लोगों ने बहुत प्रयास किया है, आप लोगों ने भी किया है, Telegram बहुत चलाया है, बाकी कुछ लोग फील्ड पे भी आए, उन लोगों ने तो बहुत ज़्यादा सहयोग किया, कुछ लोग अकेले डटे रहे, उनको भूलना नहीं आपको। मेहनत सबने बहुत ज़्यादा करी है, सबका एक ही मकसद था लास्ट तक, भले ही विचार भिन्न भिन्न हो कि रिजल्ट हमको चाहिए। अगर मान लीजिए जो भी, मैं तो अब निगेटिव कुछ नहीं बोलना चाहता, कुछ भी परसेंट चांस है, थोड़ा बहुत दिक्कत होती है तो ये किसी एक व्यक्ति की वजह से नहीं है, हमारी किस्मत की वजह से है। प्रयास सबने हमने किया, बस किया, देखते हैं रिजल्ट क्या होगा। धन्यवाद और बेस्ट विशेज, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। आप लोग कल से लगिए, जो भी हो पाएगा किया जाएगा। Thank you भाई।